यूपी के Hathras मामले को लेकर पुलिस द्वारा पत्रकारों पर बदसलूकी और हमले किए जाने को लेकर Editors Guild Of India ने यूपी की योगी सरकार और पुलिस की कड़ी निंदा और आलोचना की है। एडिटर्स गिल्ड ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा की जा रही हरकतें मीडिया के काम करने में बाधा डाल रही हैं। एडिटर्स गिल्ड ने यूपी के योगी सरकार से मांग की है कि वे Hathras में मीडिया रिपोर्टिंग के पक्ष में माहौल बनाएं। Editors Guild Of India ने अपने बयान में कहा कि हम उत्तर प्रदेश की Yogi Adityanath सरकार की आलोचना करते हैं। उनकी पुलिस ने जिस तरह से Hathras gangrape और मौत मामले में रिपोर्टिंग कर रहे पत्रकारों के साथ बर्ताव किए हैं, वह बेहद निंदनीय और शर्मनाक है। साथ ही कहा कि पीड़िता का अंतिम संस्कार बिना उसके परिवार और प्रेस के किया गया। प्रेस को अंतिम संस्कार पर रिपोर्टिंग करने से रोका गया और इस बात की भी हम आलोचना करते हैं। वहीं पीड़ित परिवार से हुए पत्रकारों की बातचीत के दौरान हुई phone tapping को लेकर भी एडिटर्स गिल्ड ने कड़ी आलोचना की है। Editors Guild Of India ने कहा, जिस तरह से पीड़िता के परिवार और पत्रकार के बीच फोन पर हुई बात को सोशल मीडिया पर लीक किया गया, ये बहुत ही निंदनीय कृत्य है। लेकिन इससे भी खराब स्थिति टैप की गई बातचीत के चुनिंदा हिस्से को सार्वजनिक करना है, जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ माहौल बनाया गया। इसके साथ ही Editors Guild Of India ने यूपी सरकार से मांग करते हुए लिखा है कि सरकार Hathras में पत्रकारिता के पक्ष में रिपोर्टिंग करने का बेहतर माहौल बनाए। हालांकि गिल्ड ने यह भी कहा कि हस्तक्षेप करने के मामले में Hathras सबसे बुरा मामला है, लेकिन गिल्ड ये भी मानता है कि मीडिया पर ऐसे हमले पिछले महीनों में ट्रेंड का हिस्सा बन गए हैं। मीडिया के कामकाज में हस्तक्षेप के पैमाने पर Hathras एक बुरा मामला है, लेकिन गिल्ड ने इस बात पर भी ध्यान दिया कि हाल के महीनों में मीडिया के खिलाफ इस तरह के हमले बढ़े हैं, जिसमें कुछ अन्य राज्य सरकारों ने भी पत्रकारों को परेशान किया है। गिल्ड इनकी निंदा करता है और सुधारात्मक कार्रवाई की मांग करता है। Bureau report, Go News.